नमस्कार मैं हूँ आपके साथ शगुफता साहिल देव आप देख रहे हैं G&T स्पेशल आखिरकार देश को अपना पंधरमा व्राश्टुपती मिल गया है द्रौपदी मुर्मो ने आज भारत की पंधरमी व्राश्टुपती के तौर पर शपत ले ली इस साल देश आजादी का अमृत वर्ष मना रहा है और इसी साल भारत को पहली ऐसी व्राश्टुपती मिली हैं जिनका जन्म आजाद भारत में हुआ था यानि वो अब तक की सबसे कम उम्र की व्राश्टुपती भी हैं द्रौपदी नाम को महा भारत काल से ही स्री शक्ती का प्रतीक माना जाता रहा है आज इसी नाम के साथ एक आदिवासी महिला दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के सरवुच्च सवधानिक पत तक जा पहुँझी मौका बड़ा था तो उसे मना भी वैसे ही गया बेहत भविस अमारों हुआ आज द्रौपदी मुर्मो ने भारत के राश्रपती के तौर पर शपत ली भारत की तीनों सेनाओं के जवानों ने अपनी सुप्रीम कमांडर को गार्ड ऑफ ओनर दिया देखे हमारी एक खास रिपोर्ट महा महेम राश्रपती जी मैं द्रौपदी मुर्मो इस्षर की सपत लेती हूँ कि मैं स्रधापुर पर भारत के राश्रपती पत का कार्य पालन करूंगी सवासो करोड जन गण मन की अधिनायक हिंदुस्तान की सशस्र सेनाओं की सुप्रीम कमांडर भारत के सरवोच्च संवैधानिक पत की आभाव आजाद हिंदुस्तान में पैदा हुई देश की पहली राश्रपती और देश की पंद्रहवे राश्रपती महामहें द्रौपती मुर्मू यह हमारे लग्त अंत्र की ही सक्ति है कि उसमें एक गरीब घर के पैदा होने बेटी दूर सुदूर आदिवासी छत्र में पैदा हुई बेटी भारत के सर्वोच सम्वेधानिक पत तक पहुंच सकता है 25 जुलाई 2022 की तारीख इतिहास के पन्नों में सुनहरे अक्षरों में तर्च हो गई आने वाला कल इस तारीख को आजाद हिंदुस्तान के उस दिन के रूप में याद रखेगा जब देश के सर्वोच सम्वेधानिक पत पर पहली बार एक आदिवासी ने था आसिन हुई पहुंचना मेरी व्यक्थिकत उपलब्धी नहीं है यह भारत की प्रत्यक गरीब की उपलब्धी है अम्रा नीरबाचन इस बात का सुबुत है कि भारत में गरीब सपने भी देख सकता है और उन्हें पूरा भी कर्षा और यह मेरे लिए बहुत सोंतोष की बात है कि जो सदियों से बंचित रहे जो जीवन विकास के लाब से तूर रहे प्रेव गरीब दुलित पिछड़े तो था अदिवासी मुझे यह अपना प्रतिवीम देख सकते है देश इस तारीख को उस दिन के रूप में याद रखे है जब भाती गणराज्ये को दूसरी महिला राश्पती में इस निर्वाचन में देश के गरीब वा का अशिरबात सामिल है देश की करोड़ों, महिलाओं और बेटियों के सपनों और स्वामुर्थ की जलक है शपत ग्रहन से पहले आज सुबह सबसे पहले द्रौपती मुर्वू ने राजगार जाकर राश्पता महात्मा गांधी को शद्धांजिली अर्पित उसके बाद रौपदी मुर्मो राश्पती भवन के नौर्थ कोट पहुचे जहां नीवर्दमान राश्पती रामनात कुविन ने उनका स्वागत किया इसके बाद नव निर्वाचित और निवर्थमान राश्पती दर्बार हॉल पहुचा फिर राश्पती भवन के फोर कोट में राश्पती के अंगरक्षकों ने उन्हें सलामी दी और फिर पूरे लाव लश्कर और शान शौकत के साथ राश्पती का काफिला संसत धवज के लिए रवाना हुआ जब दोनों संसत पहुचे तो राज्यसभा चेर्बैन विंक या नायटू चीफ जस्टिस इन्वी रमन्ना और लोगसभा स्पीकर ओम बिल्ला ने दोनों का स्वागत किया सवादस बजे संसत भवन के सेंटरल हॉल में चीफ जस्टिस इन्वी रमन्ना ने दुरौपदी मुर्मू को राश्पती पत की शपत दिला मैं दुरौपदी मुर्मू इस्टर की सफद लेती हो की मैं स्रधापूरपक भारत के राश्टपती पत का कारियोपलन करूंगी और उससे बस मुर्मो के बगल में बैठे राश्पती रामनात को विन ने कुर्सी छोड़ी और द्रौपती मुर्मो उस पर विराश मांद भी कुर्सी बगले जाने के तुरंग बाद हस्ताक्षर की कारवाई पूरी हो जिसके साथ ही नया राश्पती बनने के प्रक्रिया पूरी हो गड़ी पूरे सदन ने नई राश्पती रौपती मुर्मो का गर्म जोशी से स्वागर इस खास पल का गवाँ पर निखी द्रौपती मुर्मो के राज्य ओडी साज्य मरियूर भरिस्त में 64 खास पहमान की पहुंचाई शबत लेने के बाद द्रौपती मुर्मो ने पंद्रह में राश्पती के तौर पर संसत को संभोज रही हो इन पजिस बर्सों में अम्रुतकाल की सिध्धी का रास्ता दो पट्री पर आगे बढ़ेगा सब का प्रयास और सब का कर्टबलू भारत के उज्जल भुशत के नहीं विकास जात्रा हमें सब के प्रयास से करनी है कर्टब्यपत पर चलते हुए करनी ही है द्रापडी मुर्वो ने सश्यस्तरबलों के सुप्रीम कमांडर के तौर पर तीनों से नाओ और देश को कर्गिल विजय दिवस की अक्रिम बताई थी 26 जुलाइगो कर्गिल विजय दिवस की है ये दिन भारत की सेनाओं के सर्य और स्यों दोनों का ही प्रत दिखे मैं आज मैं आज देश की सेनाओं को तो था देश के समस्त नागरिकों को कर्गिल विजय दिवस की अग्रिम सुब कामनाई देती इसके बाद पीनों सेनाओं ने अपने नए कमांडर को गार्ड अफ़ानर देती इसके साथ या अजाथ भारत के पिहास में एक नए युक का आगास हो जरा सोचिए पहले टीचर फिर पारशद विधायक फिर एक राज़की गवर्नर और अब देश की वराष्टपती आज हर जुबान पर उनका नाम है लेकिन दुरापदी मुर्मो एक लंबा सफर तै करके यहां तक पहुंची है अपने इस सफर में उन्होंने तमाम तरहें के उतार चड़ाव देखे बहुत कुछ खोया कई अपनों का साथ भी चूटा तो कई बार किस्मत महरबान भी हुई आज हम आपको दुरापदी मुर्मो के संघर्ष की वही कहानी दिखाने जा रहे हैं इस कहानी की शरवात अपसे छे दशक पहले उन्हिशा के एक छोटे से गाउं से हुई थी मैं रोपदी मुँ इससर की सपलेती मुँ की मैं सवधापुलबक भारत के राश्पती पत्वत का कार्यवान भी तो था अपनी पूरी यगज़ा से जुनून होना चाहिए अपने आप में कभी भी छोटा नहीं मैं सुस करना चाहिए कि यह महिला है यह फूरूस है क्योंकि सुब के अंधर पोटेंसियालिटीज है ठीक ही कहा था दुरापदी मुर्मोनी संभावनाई सभी में होती लेकिन उन संभावनाओं के सागर में से काम्याबी का मूती निकालने का जुनून सब में नहीं होता लेकिन दुरापदी मुर्मो अगर सबकी तरह होती तो क्या सवा सव करोड लोगों के देश की प्रथम नागरिक बनने का सपना देख पाती आजजिंद रौपदी मुर्मो ने राई सीरा हिल्स तक का सफर पूरा कर लिया है उनके लिए इस रास्ते के शुर्वात राजधानी से बेड़ हजार किलोमेटर दूर ओरिसा के रायरंगपुर से हुची औरिसा की राजधानी भवनेश्वर से खरीब 280 किलोमेटर की दूरी पर मुईरुभंज जिले में चूटा सा कस्बा है रायरंगपुर इसी रायरंगपुर के उपर बेड़ा गाउं में 20 जून 1958 को बिरंची नारायन टूडू के परिवार में ज्रौपदी मुर्वो का जन्व हुआ था परिव 6,000 लोगों के आबादी वाले उपर बेड़ा गाउं के जादा तर लोग आदिवासी है संपन्नता ने यहाँ शायद अभी अभी फदम रखा है इसले गाउं के सारे गली कुचों तक अभी पहुच नहीं पाई है यहाँ कच्चे पक्ते मकानों के बीच ही मौजूद है वो घर जहाँ दौपदी मुर्वो पैदा हुई थी इस घर से थोड़ी ही दूरी पर वो स्कूल भी मौजूद है जहाँ दौपदी मुर्वो ने पाँच्वी क्लास तक की पढ़ाई की थी मैंने अपने जीवन जात्रा पूरवी भारत में ओडिशा के एक छोटे से आदिवासी गाउं से सुरू की थी मैं जिस प्रिस्ट भूमी से आती हूँ वहां मेरे लिए प्रारूमिक सीच्छा प्राप्त करना भी एक सुपने जैसा ही था लेकिन उन्हें वाधाओं के बाबजूद मेरा संकल द्रेड रहा और मैं कोलेज जाने वाली अपने गाउं की पहली बेटी हुई पढ़ाई खत्म होने के बाद द्रापदी ने ओरिसा के सिचाई और उज्जावे भाग में जूनियर सहायक के तौर पर कई साल नौकरी की लेकिन पहले शादी और फिर मा बनने के साथ मिली जिम्मेदारियों के चलते उन्हें नौकरी से दूरी बनाने पड़ी अगले कुछ साल परिवार और बच्चों की देखवाहल में बिता कर द्रापदी 1994 में भुवनेश्वर से रायरंगपूर लौटा वापसे के बाद वो अर्विंदो इंटेग्रल एजुकेशन और रिसर्च सेंटर टीचर के तौर पर कांग करने लगी मन में समाज के लिए कुछ करने की लगन थी सो उन्होंने 1997 तक अर्विंदो इंस्टिचूट में बिना एक भी रुपई की तनखा लिए बच्चों को पढ़ाया इस स्कूल में पढ़ाना द्रापदी मुर्मो की जिन्दगी का ये वो मोर था जब उनके सामाजिक जीवन की सही मायने में शुरुआत हुई थी तीन साल तक इस स्कूल में शिक्षक के तौर पर काम करते हुए उन्होंने अपने राजनितिक जीवन के लिए जमीन तयार की वो 1997 का साल था जब उनिसा के एक छोटी से कोने से द्रापदी मुर्मो ने अपने राजनितिक सफर की शुरुआत की 1997 में द्रौपदी मुर्मू पारशत का चुनाव जे थी वो रायरंगपुर सीट से दो बार विधायक चुनी होई पहली बार विधायक बनने के बाद वो मार्च 2000 से 2002 तक पटनाएक सरकार में स्वतंत्र प्रभार राज्यमंत्री रही सरकार में रहते हुए उन्होंने कॉमर्स और ट्रांस्पोर्ट विभाग का जम्मा उठाये माई 2002 से माई 2004 तक वे ओडिसर परकार में राज्यमंत्री रही 2004 में हुए विधान सभाचुनाव में जीत दर्जकर वो दूसरी बार विधायक बनी अच्छारा माई 2015 को द्रौपदी मुर्मु ने जारकंड की पहली महिला राज्यपाल के रूप में शपत ले और आज वो भारत की दूसरी महिला राश्ट्रपदी के तोर पर शपत ले चुकी लेकिन सियासी सफर पर जहां वो एक के बाद एक काम्याबी की सीढ़ियां चट्पी गई तो वहीं उनकी निजिल जिन्दगी में उन्हें तोड कर रख देने वाले अनुभवों से गुजरना पड़ा ज्रौपदी मुर्मु की जिन्दगी में सबसे काला दौर तब आया जब उनके युवा बेचे की मौथ हो गई थी एक दिन मैंने सुना कि बच्चा सुबह नहीं है चली गए शरीर चट दिया तो क्या हुआ मुझे पता नहीं तो मैं थोड़ा टूट गई ज्रौपदी ने धर्म और आध्यात्म का रुख किया था बेचे की मौथ के बाद वो ब्रम्हकुमारी बन कई थी मैंने सुचा थोड़ा मुझे रिलिजियोन के दिशा में मुझे जाना है मुझे तपस्चा थोड़ा करना है माइड को थोड़ा सेट करना है इसलिए मैं ब्रम्हकुमारी जयन किया देन रात मैंने थोड़ा मेडिटेशन काते रही माइड को थोड़ा सेट कर लिया मेडिटेशन और आध्यात्म के रास्ते वो अभी अपने जिंदगी को राह पर लाही रही थी कि उनके जिंदगी में एक के बाद एक कई हाथ से होते चले गए लेकिन तकलीव के इस तलतले से गुजर कर भी ज्रापदी ने खुद को सब्खाला और हिम्मत जुटा कर एक बार फिर खड़ी थी अपकी बार उन्होंने खुद को समाज सेवा में जोग दे अपने इसी जीवचता और व्यवहार के बूते आज द्रापदी मुर्मू भारत की पंद्रवी राष्ट्रपती बन गई और देश की पहली आदिवासी राष्ट्रपती के तौर पर इतिहास मुर्म का नाम हमेशा के लिए चर्च हो गया पुरिशा के मई उर्भंज से सुरियाग नीरोय के साथ विर्यो रपोर्ट फुड नियूस टुट देखे आज से अगले पांच साल तक राष्ट्रपती भावन ही द्रापदी मुर्मू का घर भी है और दफतर भी ये देखना काफी दिल्चस्प होगा कि द्रापदी मुर्मू प्रेजिडेंट के तौर पर राष्ट्रपती भावन में क्या कुछ बदलाव लाती है समयधानी प्रक्रियाएं तो खैर बदली नहीं जा सकती लेकिन प्रेजिडेंट हाउस और इस पत से जुड़े कई ऐसे चलन जरूर हैं जिने अलग-अलग वक्त पर अलग-अलग राष्ट्रपतीयों ने अपने हिसाब से ढालने की कोशिश की किसी ने सम्मान सूचक शब्द बदला तो किसी राष्ट्रपती ने अपने वक्त के दौरान सरकार के फैसले की खिलाफ ही अंगत के पाउं की तरह वोड़ गए आपको सुनाते हैं महा महीम के ऐसे ही कुछ दिलचस्प किससे अजाद हिंदुस्तान के सीमे पर शान से खड़ा ये राष्ट्रपती भवन अब तक डौक्टर राचित प्रसाद से लेकर द्रौपदी मूर्मू तक भारती गणराग्जिके 15 राष्ट्रपती देच चुका है हर नए राष्ट्रपती अपने साथ अगले 5 सालों के लिए कई बदलाव और कई यादगार तिससे लेकर आते हैं राष्ट्रपती के पद, गरिमा और राष्ट्रपती भवन से जुड़ी कई ऐसी परिपाटिया हैं जो दशकों से जियों की तियों चली आ रहे हैं लेकिन ज्यादा तर राष्ट्रपती अपनी सोच, समझ और संवेदनाओं की छलनी में चान कर इन पुरारी परंपराओं में कई छोटे बड़े बदलाव करते आई वाक्त के साथ ये बदलाव इस पद की पहचान का हिस्ता बनते चले गए ऐसा ही किस्तापोर्व राष्ट्रपती प्रणव मुखर जी के समय का है बताए जाता है कि प्रणव मुखर जी राष्ट्रपती के लिए महा महिम शब्द की जगा माननिये के इस्तेमाल की शुरुवात करवाई थी इसके अलवा प्रतिभा पार्टिल और प्रणव मुखर जी के कारिकाल में और भी कई छोटे बड़े बदलाओं की शुरुवात हुए राश्पती भौन को उन्होंने आम जन्ता के लिए खोला है यह तो बहुत अच्छी बात है उसके अलवा प्रतिभा पार्टिल जी थी तो उन्होंने एक महत्पूर्ड इनिस्याटिव यह लिया था कि वो खुद इनुवेटिव जो मेला हो सकते हैं स्कालर्स हो सकते हैं उन्हों को भी रखा उसके साथ ही मैं प्रणुम खर्जी जी का एक और मैं वाक्या सुनाना चाहता हूँ वह है राइटर इन रेजिडेंस प्रोग्राम सुरू किये जिसमें आतित लेखा गा करके राश्ट्रपती भावन के बारे में लिखता था और उसके साथ ही जब हो सभी कुल्पतियों को बुला करके सम्मेलन करते हैं तो एक बड़ा नीजी इती हुए इसी तरह नीजी तोर पर भी कई राश्ट्रपती कई परंपराओं को बदलते रहे उदाहरण के तोर पर देश के पहले राश्ट्रपती डॉक्टर राजिंद प्रसाद सोमनात मंदर के उद्खातन समारोव में शामिल होना चाहते थी लेकिन तब देश के पहले प्रुधान मंत्री पंडित नहरू का मानना था कि पंथ निर्पेक शुदेश के मुख्या को सारवजन एक टॉर पर अपने धार्मिक रुज़ानों को प्रकट नहीं करना चाहे लेकिन डॉक्टर राजिन दिप्रसाद ये कहते हुए सोमनात मंदर गए कि सोमनात आकरान ताउं के सामने राश्ट्रिय विरोज का प्रधीक है सोमनात चेंपल का जो की मरमत जो हुई थी तो उस पर ये जाना चाहते थे राश्ट्रपती तो नहरू ने कहा कि ये तो एक सेकुलर देश है यामर राश्ट्रपती वगरा एक खास रिलिजिन की चीजों में फाग लेना नहीं ठीक नहीं होता और नहरू के जो ओपोजिशन के बावजुद भी ये प्रेसिडन्ट वहां पर गये हैं और पूजा पूजा किया है उसी दोर में देश के दूसरे राश्ट्रपती जॉक्टर सर्वपली राधा कुशनन भारत चीन युद्ध के बाद बतौर राश्ट्रपती नकेवल सरकार की खुले तोर पर आलूचना की बल्की उनके दवाव के चलते पंडित नहरू को तक कालीन रक्षा मंत्री को बरख आज तक करना पड़ा था हमारे उपर हम्ला हुआ था उस वक्त नाइटीन सिक्टी टू में उस वक्त बड़ी जोर से डिमांड आई कि उस वक्त का जो डिफेंस मिनिस्टर है मिस्टर वीके कृष्णा मेनन इनको हटाय जाए जैकि नहरू एग्री नहीं कर रहे थे कि वह उ बदलना पड़ेगा आपको तो जब वो प्रसीडेंट बश्कूल डटे रहे हैं तब कृष्णा मेनने उनको हटाना पड़ा राष्ट्रपती के पच्च जुड़े ऐसे कई किस्से हैं जो राइसीना हिल्स के तिहास को दिल्चस्प बनाते हैं वैसे पिछले कई वश्चों तो से भारत के ने राष्ट्रपती हर साल पच्चीज जुलाई को ही शपत लेते हैं दरसल इस तारीख के साथ ने राष्ट्रपती की शपत का खास कानेक्ष्ण है 25 जुलाई madness 277 को नीलम संजीवा रेड़ी देश के छठे राष्ट्रपती बन गए। यहीं से देश के राष्ट्रपती पत की शपत 25 जुलाई को लेने की परंपरा शुरू हो गई। इसके बाद हर राष्ट्रपती ने अपना कारेकाल पूरा किया है। यानि तब से हर राष्ट्रपती का 5 साल का कारेकाल 25 जुलाई को पूरा होता है। और इसलिए उसी दिन यानि 25 जुलाई को ही अगले राष्ट्रपती शपत लेते हैं। अब तक 9 राष्ट्रपती 25 जुला करता है दिल्ली से राम किंकर सिंग और मनीश चौरसया के साथ बीरो रपोर्ट गुद न्यूस टुटेंट